नमस्कार दोस्तों, आज का जो टॉपिक है आईडीबीआई बैंक डाइवेस्टमेंट को लेके। आज का जो वीडियो है इसमें हम लोग डिस्कस करेंगे जो न्यूज़ क्या है आईडीबीआई बैंक और एलआईसी को लेके जो लेटेस्ट न्यूज़ आया है वो न्यूज़ को आपको ब्रीफ में समझा देता हूँ बहुत ही आसान भाषा में। और उसके बाद आईडीबीआई बैंक में ये जो पेनी एक स्टॉक है, ये जो एक penny stoc मतलब बैंकिंग सेक्टर का एक penny stoc है, इसमें मतलब क्या एक टारगेट रहेगा, क्या इसका मतलब क्या एक रेंज रहेगा, इसका सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल क्या रहेगा, वो सब कुछ चीज़ मैं आप लोगों के क्लियर कर दूंगा, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देख लीजिएगा। तो देखिए दोस्तों, अभी आपको जैसा स्क्रीन में दिख रहा है कि आईडीबीआई बैंक डाइवेस्टमेंट एलआईसी में sell stake in multiple tranches up to five percent. तो ये जो फाइनेंशियल ईयर 2022 चल रहा है तो इसमें क्या है, एलआईसी जो कि बहुत ही बड़ा एक प्रमोटर होल्डिंग है आईडीबीआई के अंदर, बहुत ज़्यादा ऑलमोस्ट 50% स्टेक होल्डिंग करके रखे है, वो मैं बाद में आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। तो ये जो एलआईसी है उन्होंने ऑलमोस्ट 5% जो है इनका जो स्टेक है वो आईडीबीआई का जो स्टेक है वो सेल करने वाला है। आप लोग देख सकते हो LIC which is the promoter of IDBI bank is likely to sell stake and unlock value ahead of its initial public offering. इसमें मैं बाद में आता हूँ, इसमें जो है मैं आप लोगों को अच्छा से समझा देता हूँ। तो न्यूज़ क्या है, on May five the cabinet committee on economic affairs chaired by PM Narendra Modi, ऐसा बहुत कुछ लिखा है। इसका जो मीनिंग है, ये जो आईडीबीआई बैंक का डाई, डाई इन्वेस्टमेंट है उसके लिए जो है इनमें अप्रूवल मिल चुका है। इसके बाद जो है मैं जैसा पहले आप लोगों को बताया कि एलआईसी ने इसका जो है ऑलमोस्ट थ्री टू फाइव परसेंट जो इसका स्टेक है आईडीबीआई का, उन्होंने जो है बहुत सारा मतलब कंटिन्यूअस एक बेसिस पे जो है ये पूरा साल में, मतलब अभी मई महीना चल रहा है, मई महीना से लेके मार्च 2022 तक जो है उसमें जो है ये जो है उन्होंने सेल करते हुए जाएगा। और ये जो आइडिया है इसका जो मेन मोटिव है कि इसका जो वैल्यू है वो अनलॉक करने का। आप लोगों को नहीं पता है तो मैं बता देता हूँ, एलआईसी का एक बहुत बड़ा ipo आने वाला है इस साल का क्वार्टर थ्री में, और उसी में जो है इनका जो वैल्यू है आईडीबीआई का अंदर स्टेक है, वो स्टेक को उसका वैल्यू को जो है अनलॉक करने के लिए ये जो प्रोसेस है वो चला रहा है। तो आप लोग देख सकते हो, मैं जैसा पहले बताया कि LIC holds 49.24% stake in IDBI bank, considering that LIC holds almost five almost जो है 529 करोड़ का शेयर जो है इतना क्वांटिटी उन्होंने जो है होल्ड करके रखा है। एंड करेंटली जो है government of India and LIC together own more than 94% of equity of IDBI bank. तो एलआईसी और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मिल के जो है टोटल 94% का इक्विटी जो है आईडीबीआई का शेयर को होल्ड कर रहा है। तो ये जो चीज़ है ये एलआईसी को बेनिफिट कैसे देगा, ये मैं आप लोगों को समझा देता हूँ। मैं जैसा पहले ही बताया कि एक एलआईसी का मेगा ipo अभी आ रहा है ये साल का, ये जो फाइनेंशियल ईयर चल रहा है इसका क्वार्टर थ्री में शेड्यूल्ड हुआ है, मतलब अभी तो डेट फिक्स नहीं हुआ है, ये शेड्यूल्ड हुआ है क्वार्टर थ्री में। तो इसमें जो है इनका जो वैल्यू है, ये ipo का जो वैल्यू है उसको एम्बेड करने के लिए, इसका जो वैल्यू है आईडीबीआई बैंक से उसको अनलॉक करने के लिए इनको जो है फ़ायदा होने वाला है।
तो ये तो आप लोग समझ गया होगा, इसका ये जो न्यूज़ आया है ये तो आप लोग समझ गया होगा। तो अभी हम लोग आता है मेन पॉइंट में कि कंपनी का जो है इसका फंडामेंटल्स क्या है। आप लोगों को पता ऑलरेडी पता है कि ये एक बैंकिंग सेक्टर का एक penny stoc है। इसका कंपैरिजन में आप देखेंगे तो बहुत बड़ा बड़ा जो बैंक है, H D F C bank, I C I C I bank, Kotak Mahindra bank, ये सबसे कंपेयर करेंगे तो इसका जो पी वैल्यू है 26.95, जो कि H D F C bank and I C I C I bank से भी ऊपर है। तो ये पॉइंट से ये जो बैंकिंग सेक्टर का penny stoc है ये थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग मेरे को दिखता है। और इनका क्वार्टरली रिजल्ट में क्वार्टरली रिजल्ट में आप लोगों को जैसा स्क्रीन में दिख रहा है, देखो जून 2018 में पाँच हज़ार सात सौ छियासठ करोड़ का जो है इनका रेवेन्यू था और आज का दिन में भी पाँच हज़ार सात सौ सतासी करोड़ का रेवेन्यू है, तो ऑलमोस्ट सेम है। कंपनी बीच में रेवेन्यू थोड़ा कम हुआ था जरूर, लेकिन आज का दिन में मार्च 2021 में रेवेन्यू को फिर से उठा के लेके आया। आप इंटरेस्ट भी देख सकते हो, इंटरेस्ट जरूर थोड़ा कम है, लेकिन आप इसको और एक्सपेंसेस, ये बहुत ध्यान देने वाला बात है कि एक्सपेंसेस ज़रूर एक्सपेंसेस थोड़ा सा बढ़ गया दिसंबर 2020 से लेके मार्च 2021 को। तो ये सेक्टर में मैं मानता हूँ कि आईडीबीआई को जो अभी इसका डाइन्वेस्टमेंट डाइवेस्टमेंट जो पॉलिसी होगा इसमें इनका मैनेजमेंट भी चेंज होगा, उनको एक्सपेंस का बारे में ध्यान देना पड़ेगा क्योंकि एक्सपेंस जो है इनका थोड़ा सा बढ़ गया है। ज़रूर इसका जो इनका जो प्रॉफिट बिफोर टैक्स है वो भी कम हुआ है पिछले क्वार्टर से, लेकिन इनका जो एक्सपेंस है उसी का इफेक्ट जो है इनका प्रॉफिट बिफोर टैक्स जो पीबीटी वैल्यू है आया हुआ है। एक्सपेंस इसमें थोड़ा सा उन्होंने कम कर सकता था तो इनका जो प्रॉफिट परसेंटेज है वो थोड़ा सा बढ़ सकता था। तो आप लोग जैसा देख रहे हो कि आज का दिन में आईडीबीआई बैंक जो है 40.40 रुपीज़ में ट्रेडिंग कर रहे हैं और आज का दिन में इन्होंने जो है ऑलमोस्ट सेवन परसेंट six point four six percent का अपर मूवमेंट देके क्लोजिंग हुआ है। और इसका पीछे मैं मानता हूँ कि यही न्यूज़ है, क्योंकि आप लोगों को ऑलरेडी पता है कि मार्केट का जो मूवमेंट है, स्टॉक का जो मूवमेंट है, बहुत सारा न्यूज़ के ऊपर बेस करके मूवमेंट होता है। लेकिन आप लोगों को कोई भी स्टॉक को ऐसा न्यूज़ के ऊपर बेस करके बाय नहीं करना चाहिए। लेकिन ये स्टॉक का मैं मानता हूँ इसका जो रेजिस्टेंस लेवल एक रहेगा वो जो है फोर्टी थ्री टू फोर्टी फोर, ये जो 43 या 44 लेवल को इन्होंने क्रॉस करेगा तो, तो हो सकता है इसमें थोड़ा सा अपर मूवमेंट देख सकता है। लेकिन ये जो डाइवेस्टमेंट का जो पॉलिसी है, इनका जो न्यूज़ है, इनका बेसिस पे इन्होंने जो है 43 44 क्रॉस कर सकते हैं। उसके बाद थोड़ा सा आप लोग इसमें ज़रूर ध्यान दीजिएगा, आपका पोर्टफोलियो में उसको वॉच लिस्ट में रखिएगा, बट इसमें ज़्यादा पैसा इन्वेस्टमेंट मत कीजिए। तो इन्होंने जो है 43 44 रेंज में कितना दिन तक ये रुक सकते हैं वो थोड़ा देख लीजिए। उसके बाद इन्होंने जैसा उसमें थोड़ा सा उसमें जो है ओ रेंज में जो थोड़ा सा उन्होंने फिक्स होता है तो उसके बाद जो है आप इसके बाद सोचिएगा। तो ये स्टॉक मैं मानता हूँ कि स्विंग ट्रेडिंग के लिए थोड़ा सा अच्छा हो सकता है और आप लोग जो है थोड़ा सा रिस्की ट्रेडर है, रिस्की इन्वेस्टर है, तो आप इसमें जो है लॉन्ग टर्म के लिए आप लोग इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। लेकिन मैं जो आप लोगों को सलाह दूंगा कि इसमें बहुत ही कम पैसे इन्वेस्टमेंट कीजिए, धीरे धीरे इसमें जैसा कुछ और भी अपडेट आता रहेगा तो हम अपडेट आप लोगों को करते रहेंगे। और हो सकता है कि बाद में जाके इनमें कुछ और भी डाइवेस्टमेंट के बाद कुछ और अलग पॉलिसी आ गया, कुछ अच्छा हो जाए तो उसमें आप लोगों को इन्वेस्ट उस टाइम में मैं अपडेट कर दूंगा। इन्वेस्ट करने के लिए कौन सा प्राइस में आप लोगों को बाय करना है या कौन सा टारगेट आप लोगों को रहना है। तो आज के लिए इतना है दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और ऐसे ही बहुत सारा stock market का अपडेट पाने के लिए, अच्छा अच्छा penny stoc का अपडेट पाने के लिए, टोटल टोटल फंडामेंटल जो एनालिसिस है अच्छा से समझने के लिए चैनल को अभी कभी सब्सक्राइब कीजिए, ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करके रखिए, तभी आपको अपडेट मिलते रहेगा। Thank you दोस्तों।